समाजवादी पार्टी द्वारा मेरठ सीट से फिर से उम्मीदवार बदलने की खबर पर विधायक अतुल प्रधान ने गहरी नाराजगी जताई है। कहा जा रहा है कि मेरठ सीट पर पार्टी अतुल प्रधान की जगह सुनीता वर्मा को टिकट दे रही है। टिकट काटे जाने की अटकलों पर अतुल प्रधान ने कहा कि अगर उनका टिकट कट जाता है तो विधायक पद से इस्तीफा दे देंगे। सूत्रों के मुताबिक अतुल प्रधान को समाजवादी पार्टी ने ऑफिस में बुलाया, जहां अखिलेश यादव ने मेरठ से चुनाव न लड़ने की बात कही। इस पर अतुल प्रधान ने इस्तीफे की पेशकश करते हुए कहा कि अगर टिकट कटा तो विधायक पद से इस्तीफा दे दूंगा। अतुल प्रधान ने एक्स पर पोस्ट करते हुए कहा, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी का निर्णय है वो स्वीकार है, जल्द ही साथियों में बैठकर बात करेंगे। आपको बता दें कि अतुल प्रधान सरधना सीट से विधायक है और उन्होंने विधानसभा चुनाव में बीजेपी नेता संगीत सोम को हराया था। इससे पहले सपा ने इस सीट पर अपना उम्मीदवार बदलते हुए भानु प्रताप की जगह अतुल प्रधान को टिकट दिया था। ऐसे में एक बार फिर इस सीट से उम्मीदवार बदले जाने की खबर से अतुल प्रधान नाराज बताए जा रहे हैं। सपा में लोकसभा चुनाव के मद्देनजर बदले जा रहे प्रत्याशियों के टिकट को लेकर राष्ट्रीय लोकदल के मुखिया जयंत चौधरी ने तंज कसा है। उन्होंने ट्विटर पर पोस्ट करते हुए कहा, विपक्ष में किस्मत वालों को ही कुछ घंटों के लिए लोकसभा प्रत्याशी का टिकट मिलता है और जिनका टिकट नहीं कटा उनका नसीब। जाहिर तौर पर जयंत ने इस पोस्ट से अतुल प्रधान पर निशाना साधा है। मेरठ लोकसभा सीट पर भाजपा ने रामायण सीरियल से राम की भूमिका निभाकर विख्यात हुए अभिनेता अरुण गोविल को उम्मीदवार बनाया है। आपको बता दें कि यूपी की मेरठ लोकसभा सीट पर दूसरे चरण में 26 अप्रैल को मतदान होगा। वहीं आगरा लोकसभा सीट पर तीसरे चरण में 7 मई को वोटिंग होगी। आगरा, आगरा सीट से पिछले दो बार से भाजपा के खाते में जा रही है।